ओम शांति ओम शांति आजे किस मई दो हजार देज दिन रवी वार की अव्यक्त मुर्ली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महावक्यों को समय संकल्प बोल द्वारा कमाई जमा करने का आधार तीन बिंदी लगाना आज बाप दादा किस सभा में आए हैं ये सारी सभा किन अत्माओं की हैं बाप दादा देख रहे हैं कि हर एक हाइस्ट रिच्चेस्ट हैं दुनिया वाले तो कहते हैं रिच्चेस्ट इन दी वर्ल्ड लेकिन आप सभी हैं रिच्चेस्ट इन कल्पा इस समय का जमा किया हुआ खजाना सारा कल्प साथ में चलता है सारे कल्प में ऐसा कोई भी नहीं मिलेगा जो ये सोचे कि इस जन्म में तो रिच्चेस्ट हूँ लेकिन भविश्य में भी अनेक जन्म सहुकार से सहुकार रहेंगे और आप सभी निश्चे और नशे से कहते हो कि हमारा ये खजाना अनेक जन्म साथ रहेगा गैरंटी है ना तो ऐसा रिच्चेस्ट सारे कल्प में देखा तो आज बाप दादा अपने शाहन के भी शाह राजाओं के भी राजा बच्चों को देख रहे हैं एक एक दिन में कितनी कमाई जमा करते हो हिसाब निकालो जमा का खाता कितना तिव्रगती से बढ़ता जा रहा है और बढ़ाने का साधन कितना सहज है इसमें मेहनत है क्या आपकी कमाई वा जमा खाता बढ़ने का सबसे सहज साधन है बिंदी लगाते जाओ और बढ़ाते जाओ आप भी बिंदी बाप भी बिंदी और ड्रामा में बीती को बिंदी लगाना तो कमाई का आधार है बिंदी लगाना और कोई मातरा है ही नहीं क्या क्यों कैसे ये question mark की मातरा आश्यरे की मातरा किसी की आवशकता नहीं है क्योंकि master knowledgeful बन गए तो कैसे शब्द ऐसे में बदल गया बदल गया या भी भी कैसे कैसे कहते हो पता नहीं ये शब्द संकल्प में भी बदल गया त्रिकाल दर्शी ये स्वपन में भी नहीं सोच सकते तो मुख से तो बोलने का सवाल ही नहीं है संगम पर सारा खेल ही तीन बिंदियों का है सबसे सहज बिंदी होती या question mark सहज है बिंदी सहज है ना बिंदी लगाने में कितना time लगता है second से भी कम बिंदी लगाना आता है कि कलम खिसक जाती है कई बार बिंदी के बजाए कलम भी लंबी लखी रखी चिलेती है बिंदी लगाने से एक second में आपके कितने खजाने बच जाते हैं खजानों की list तो जानते हो ना अगर बिंदी के बजाए और कोई मत्रा लगाते हो वा लग जाती है तो सोचो ग्यान का खजाना गया शक्तियों का खजाना गया गुणों का खजाना गया संकल्प का खजाना गया एनरजी गई श्वांस सफल के बजाए असफलता में गया समय गया कितना गया लंबी लिस्ट हो गई न तो ये कभी भी नहीं सोचो कि एक दो सेकंड ही तो गया लेकिन एक सेकिंड में गवाया कितना एक सेकिंड में भी कितना भारी हो गया हर समय अपने जमा का खाता बढ़ाती चलो कमाया क्या और गवाया क्या इन सभी खजानों में से कितने खजाने गवाए बाप दादा भी बच्चों के जमा के खाते चेक करते रहते हैं जब खाता देखते हैं तो मुस्कुराते रहते हैं क्या देखते होंगे जो मुस्कुराते हैं अमरत वेले मिलन भी मनाते रुह रिहान भी करते वाइदे भी बहुत अच्छे करते कि ये करेंगे ये करेंगे बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं लेकिन चलते चलते सारे दिन में कोई ना कोई खजाना गवाँ भी देते हैं फिर आधार क्या बनाते हैं बाप दादों को भी अपनी अच्छी अच्छी बातें सुनाने लगते हैं अगर व्यर्थ संकल्प चला तो क्या ये जमा हुआ या गवाया तो फिर बातें क्या करते हैं सिर्फ संकल्प में चला ना वो तो ठीक हो जाएगा बाप को भी दिला से दिलाते हैं कि ठीक हो जाएगा पुर्शार्ती है ना संपूर्ण तो नहीं होए हो जाएगा तो बाप दादा कहते हैं कि ये गागा के गीत सारे दिन में बहुत सुनते हैं लेकिन ये भी कब तक क्या अंत में संपूर्ण होना है कि बहुत काल के अभ्यास से बहुत काल का वर्सा पाना है वर्सा अविनाशी चाहते हो संपूर्ण वर्षा चाहते हो कि अधूरा चलेगा और पुर्शार्थ में अधूरा पुर्शार्थ चलेगा तो पुर्शार्थ के समय तो करेंगे देखेंगे, बनेंगे कर ही लेंगे, हो ही जाएगा ये सोचते हो और प्राप्ति के समय गे गे करेंगे उसमें तो संपूर्ण प्राप्ति चाहिए संपूर्ण वर्सा चाहिए सभी लक्ष्मी नारायन बनने में हाथ उठाते हो मालूम भी है कि लक्ष्मी नारायन की भी आठ गदियां चलेंगी लेकिन हाथ तो लक्षमी नारायन में उठाते हो ना तो लक्षमी नारायन का आर्थ है नंबर वन पास विद ओनर होना बाप दादा बच्चों की हिम्मत को देखकर खुश भी होते हैं राम सीता में कोई नहीं हाथ उठाता हिम्मत अच्छी है और हिम्मत वाले को मदद भी मिलती है सिर्फ पुर्शार्थ के समय भी जैसे बाप के आगे संकल्प करते हो वैसे ही ये बोल और कर्म मिलाओ बाप दादा ने देखा समय के खजाने का महत्व जितना रखना चाहिए उतना कई बच्चे नहीं रखते हैं एक दिन का भी चार्ट चेक करें तो मेज्योरिटी का समय वेस्ट के खाते में जाता दिखाई देता है द्वापर काल से व्यर्थ सुनने देखने और फिर सोचने की आदतना चाहते भी आकरशित कर लेती है और इसी कारण समय का खजाना वेस्ट के खाते में चला जाता है पहले भी सुनाया कि सेकिंड का भी कितना महत्व है दूसरी बात मेज्योरिटी व्यर्थ बोल में भी समय वेस्ट करते हैं एक घंटे के अंदर भी चेक करो कि जो भी बोल बोला हर बोल में आत्मिक भाव और शुब भावना है बोल से भाव और भावना दोनों अनुभव होती है अगर हर बोल में शुब भावना श्रेष्ट भावना नहीं है तो अवश्य माया की भावनाई है वो तो आनेक हैं इर्ष्या, हशद, ध्रिणा ये भावनाई चाहे किसी भी परसेंट में समाई हुई होती हैं कई बार बोल के टेप रिकॉर्ड बाप दादा सुनते हैं हर एक की ओटोमेटिक टेप भरती जाती है और जिस घड़ी जिसकी भी सुनना चाहें वो सुन सकते हैं हर बोल का सार नहीं होता कई बार कहते भी हो मेरी भावना, मेरा भाव खराब नहीं था ऐसे ही निकल गया, वो बोल दिया लेकिन जिस बोल में आत्मिक भाव और शुभ भावना नहीं वो किस खाते में जमा होगा? वेस्ट में हुआ ना? तो कमाई का खाता ज्यादा होगा या गवाने का खाता ज्यादा होगा? ये तो गवाया ना? तो बोल में भी गवाने का खाता ज्यादा होता है तो बोल को भी चेक करो ऐसे ही बोल दिया, ये भाशा बदली करो समर्थ बोल का अर्थ ही है जिस बोल में किसी आत्मा को प्राप्ति का भाव वा सार हो अगर सार नहीं है तो जमा का खाता तो नहीं होगा न जितना एक दिन में जमा कर सकते हो तो बाप दादा ने देखा जितने के हिसाब से उतना नहीं है तो क्या करना पड़ेगा लक्ष्मी नारण तो बनना ही है ना कि नहीं बने तो भी हर्जा नहीं पहले जन्म से लेकर श्रेष्ट प्रालब्द पानी है कि दूसरे तीसरे जन्म से शुरू करेंगे पहले जन्म में नहीं आओ दूसरे तीसरे में आओ पसंद है नहीं पसंद है ना तो इतना जमा का खाता है। अगर खाता कम जमा होगा, तो प्रालब्द क्या खाएंगे। उतना ही खाएंगे जितना जमा किया है। तो आज बाप दादा ने सभी के जमा के खाते देखे। दूसरों को समय का बहत्व बहुत अच्छा सुनाते हो। संगम युग की महिमा कितनी अच्छी करते हो तो स्वयम भी सदा समय के महत्व को सामने रखो। समय के पहले अपने श्रेष्ट भागे के आधार से प्राप्तियों का खाता फुल जमा करो। संगम युग के समय की विशिष्टा है कि तीनों रूप की प्राप्ती है। एक वर्से के रूप में दूसरा पढ़ाई को सोर्स ओफ इंकम कहते हैं तो पढ़ाई की प्राप्ती के आधार से और तीसरा है वर्दान के रूप में। वर्सा भी है इंकम भी है और वर्दान भी है प्राप्ति बहुत भारी है बहुत बड़ी है सर्फ संभालने वाले बन वर्सा भी बेहद है इंकम भी बेहद है और वर्दान भी बेहद के हैं कभी सोचा था कि रोज भगवान का वर्दान मिलेगा इतने वर्दान किसी को भी कभ भी भी नहीं मिल सकते लेकिन आप तो कहते हो हमारा तो अधिकार है वर्से पर भी पढ़ाई पर भी और वर्दान पर भी छोटी बात नहीं है बहुत बड़ी है तीनों ही संबंद से तीनों के ऊपर अपना अधिकार प्राप्त कर लिया ना सभी फखूर से कहते हैं ना बाप म यह कहते हो क्या कि मेरा नहीं तेरा है हमारे लिए बाप पढ़ाने आता है यह समझते हो न तो पढ़ाई पर अधिकार है न और वरदाता के पास वरदान है ही किसके लिए हर एक सोचता है कि मेरे लिए ही वरदाता बाप है तो तीनों पर अधिकार है कहने में तो बहुत साधा इसलिए तो दुनिया वाले हस्ते हैं कि है क्या और कहते क्या है तो अधिकार को सदा स्मरती में रख कदम उठाओ इमर्ज रूप में रखो मर्ज रूप में नहीं हैं तो ब्रह्मा कुमार हैं ही बाबा के ऐसे नहीं इमर्ज रूप में, मन में, बुद्धी में, कर्म में इमर्ज रखो मन में ये संकल्प इमर्ज हो कि मैं ये हूँ बुद्धी में स्मृति स्वरूप हो और कर्म में अधिकारी के निश्चे और नशे से हर कर्म हो ऐसे नहीं, अमरित वले तो इमर्ज रहता है फिर सारे दिन में मर्ज हो जाता है नहीं, सदा इमर्ज रूप में रहे तो जमा का खाता बढ़ाओ तेवरगती से बढ़ाना, डीला ढाला नहीं करना क्योंकि समय आप मास्टर रचियता के लिए रुका हुआ है अभी भी प्रकरती को ओर्डर करें तो क्या नहीं कर सकती है अगर पांचों ही तत्व हलचल मचाना शुरू कर दें तो क्या नहीं हो सकता है और कितने में हो सकता तो समय प्रकरती और माया विदाई के लिए इंतजार कर रही है आप संपूर्णता की बधाईयां मनाओ तो वो विदाई लेकर ही जाएगी माया भी देखती है अभी ये तयार नहीं है तो चांस लेती रहती है प्रकरती को ओर्डर करें पुरुष तयार है प्रकरती तो तयार हो जाएगी ओर्डर करें कि ज्यान सरोवर तयार हो पीछे ओर्डर करें ऐसे एवर रेड़ी हो के रेड़ी हो शक्तियां एवर रेड़ी है संपूर्ण हो गए थोड़े को तो एवर रेड़ी नहीं कहेंगे न ये सोचो चेक करो कि अगर इस घड़ी भी विमहाविनाश हो जाए तो अपनी तस्वीर देखो नौलेज के आईने में जब ब्रह्मा के लिए गायन है कि संकल्प से स्रिष्टी रच ली तो क्या संकल्प से विनाश नहीं हो सकता बाप जानते हैं राजधानी चलनी है तो उसमें एक ब्रह्मा क्या करेगा साती चाहिए न तो ब्रह्मा बाप भी आप सातियों के लिए रुके हुए हैं, तो बाप बच्चों से प्रशन करते हैं, बच्चे तो बाप से प्रशन बहुत कर चुके हैं, अभी बाप बच्चों से प्रशन करते हैं, कि डेट फिक्स करो, सभी काम की डेट फिक्स करते हो न, तो इसकी भी डेट फिक्स करो, इसका भी महुरत होना है न, ग्यान सरोवर की भी डेट फिक्स है होस्पिटल की भी डेट फिक्स है इसकी डेट क्या है ये किसको फिक्स करनी है बाप को नहीं करनी है ये बाप ने आप बच्चों के हाथ में दिया है कोई काम तो आप भी करेंगे कि सब बाप करेंगे डेट फिक्स का प्रोग्राम बनाना अच्छा नए बच्चों को देखते हुए देखो आप नए नए बच्चे जो आई हैं आप से सब का कितना प्यार है पहला चांस आप सब को ही देते हैं सब खुश राजी हैं कितने पैर प्रिथवे मिली है दो पैर या तीन पैर दो पैर दो पैर में भी राजी तो हो तकलिफ तो नहीं है ना खाना पिना तो अच्छा मिल रहा है ना मेले में ऐसी पालना और कोई की हो ही नहीं सकती मेले देखे हैं ना ऐसे ब्रह्मा भोजन ऐसा परमात्म परिवार कहां मिलता है सर्दी लगती है मौसम की भी मिठाई होती है तो ये सर्दी भी मौसम की मिठाई है मिठाई तो खानी चाहिए ना सबको शोलों की सोगात तो मिलती है कोई मेले में ऐसी सोगात मिलती है ये खाली हो कराते हो अच्छा नयों की दिल पूरी हुई मदुबन देख लिया पहले स्वपन में था अभी साकार में हो गया कितना भी स्थान बढ़ाएंगे लेकिन कम होना ही है क्यों? सोचो अभी 9 लख जमा हुए है पहले जन्म की संख्या ही तयार नहीं हुई है वो तो होनी है न कितने मकान बनाएंगे कितने ग्यान सिरोवर बनाएंगे सबी कहते हैं संख्या बढ़ाओ जितना संख्या बढ़ाएंगे उतनी संख्या दूसरे वर्ष और हो जाएगी तो क्या करेंगे जितना मिले उतने में राजी रहो मेला भी करना है न तलहटी में ब्राह्मनों का विशाल संगठन होना है ये तो मेले में आने नहीं है ये तो आ गई दूसरों के लिए इतना बड़ा मेला पसंद है दस हजार सोएंगे भीड नहीं हो जाएगे ये तो समझते हैं हमको तो चांस मिलना नहीं है और जब होकर चले जाएंगे तो देख लिया फिर क्या होगा फिर अलबेला पनाएगा नहीं आएगा और आगे बढ़ेंगे ये भी ड्रामा में जो विदी बनी है वो बहुत ही फायदे वाली है एक साल में पक्के तो हो जाते हो न नहीं तो कच्चे कच्चे आ जाते हैं फिर युद्ध करनी पड़ती है हर साल में आपके यहां अर्थत मधुबन में इंटरनेशनल मेले कितने लगते हैं अभी भी ये मेला क्या है इंटरनेशनल है न देश विदेश सब तरफ के हैं न दुनिया वाले तो सोचते हैं इंटरनेशनल प्रोग्रम पांच साल में एक किया तो बहुत कर लिया और मधुबन में कितने होते हैं पता पढ़ता है इंटरनेशनल मेला हो गया और सब खुश मज़ा आता है न लेकिन आना टर्न पर अभी तो देखो दस हजार में भी टेंट तो मिलेगा न आखिर में ये सब साधन स्माप्त हो जाएंगे सारे आबु के पहाडों को सोने के स्थान बना लो तो कितने रह सकते हैं अच्छा चारों और के हाइस्ट और रिचेस्ट श्रिष्ट आत्माओं को हर खजानों के मालिक संपन आत्माओं को सदा स्वेम को एवर रेड़ी बनने वाले तिव्र पुरशार्थी आत्माओं को सदा समय संकल्प बोल द्वारा श्रिष्ट कमाई का खाता जमा करने वाले अती समी पात्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड बॉनिंग और नमस्ते दादी जी से सब सहज चल रहा है न मेला चल रहा है या खेल चल रहा है संतुष्टता का खेल चल रहा है संतुष्ट करने वाले संतुष्ट करते हैं और संतुष्ट होने वाले संतुष्ट होते हैं ये संतुष्टता का खेल सभी को प्यारा लगता है और सब ठीक है तलहटी में दो टर्न का सोचा है पहले लिस्ट देखो पीछे दो भारी भी होगा तो कोई बात नहीं बाप बच्चों की सब आशाएं पूर्ण करता है बाप को आने में तो कोई तकलीफ नहीं है न चाहे मधुबन, पांडव भवन में आए चाहे तलहटी में आए उनको आने में कोई तकलीफ नहीं है तकलीफ तो बच्चों को है लेकिन वो तकलीफ नहीं लगती जब बच्चे हिम्मत रखते हैं कि हमारे लिए तकलीफ नहीं है मनोरंजन है तो बाप को तो तन में ही आना है न बस संगम पर करना ही क्या है? मेला और खेला सेवा है खेल, मेला मनाओ, सेवा का खेल करो और क्या करना है? खाओ पियो ब्रह्मा भोजन खाओ अच्छा वरदान बाबा शब्द की डायमंड की अर्था तिचाबी द्वारा सर्व खजाने प्राप्त करने वाले परमात्मस ने ही भव बाबा शब्द की डायमंड की अर्था तिचाबी द्वारा सर्व खजाने प्राप्त करने वाले पर्मात्मस नहीं भव अब बाब दादा के वर्दान को विस्तार में समझे जो परमातमस नहीं बच्चे हैं उन्हें बाब दादा एक डाइमंड शब्द की बहुत बढ़िया सोगात देते हैं वे शब्द है बाबा इस चाबी को सदा साथ रखो तो सर्व खजानों की प्राप्ति हो जाएगी इस चाबी की कीचेन है सदा सर्व संबंधों से स्मरती स्वरूप रहना साथ साथ प्रतिग्या के कंगन और सर्व गुणों के श्रिंगार से सजे सजाए रहो तब विश्व के आगे फरिष्टे रूप वा देव रूप में प्रख्यात होंगे स्लोगन बीती को पास करके पाप दादा के पास अर्थात समीप रहो तो पास विद ओनर बन जाएंगे ओम शंती सूचना आज मास का तीसरा रविवार है सभी राजयोगी तपस्वी भाई बहने शाम साड़े छे से साड़े साथ बजे तक विशेश योग अभ्यास के समय मास्टर सर्वशक्ती वान के शक्ती शाली स्वरूप में स्थित हो सर्वशक्तियों का महादान करें दुखियों की पुकार सुने उपकार करें उों सांती उों सांती झाल झाल